आज हम Airtel Xstream बॉक्स की स्पीड का कंपैरिजन करेंगे कि कौन सा जल्दी बूट होता है। ये मेरे पास एक ओल्ड वाला एक्सट्रीम बॉक्स है जिसमें एंड्रॉयड वर्जन 9 आता था और ये जो एक मेड इन इंडिया हमारा एंड्रॉयड 10 आ रहा है, अभी जो नया ये Airtel Xstream बॉक्स आ रहा है ये वो वाला है। तो चलिए देखते हैं आज कौन सा बूट जल्दी करता है। तो मैंने ये दोनों रिकॉर्डिंग्स अलग अलग की हैं। इसमें फ़ोन में एक टाइमर लगा रखा है और मैं दोनों को एक साथ ऑन करके इनकी रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ और अब ये दोनों रिकॉर्डिंग मैंने एक वीडियो में प्लेस कर दी हैं। तो चलिए अब देखते हैं कौन इसमें से जीतता है। अभी मैं बॉक्स को ऑन कर देता हूँ दोनों को एक साथ और यहाँ से दोनों का एक साथ टाइमर भी ऑन किया है। दोनों को बूट कर दिया है। इनिशियलाइजिंग जो पुराने वाला ओल्ड बॉक्स है उसमें थोड़ा लेट आई है, तो दोनों में इनिशियलाइजिंग चल रही है। नए वाले मॉडल में Airtel Xstream वाला लोगो आ गया है और अब जो एंड्रॉयड लोडिंग होती है वो भी चल पड़ी है। तो और हमारा ये पुराने वाला बॉक्स है जो ओल्ड मॉडल जो हमारा लेफ्ट हैंड साइड है, ये अभी इनिशियलाइजिंग स्क्रीन पर भी है। तो Airtel Xstream की जो लोडिंग वाली स्क्रीन होती है नए वाले में वो आज नए वाले में वो आ चुकी है। अब पुराने वाले में Airtel Xstream लोगो अब आया है और अब एंड्रॉयड लोडिंग हो चुका है और नए वाले में हमारा ये सक्सेसफुल जो हमारी होम स्क्रीन आ चुकी है। तो सेकंड आप वीडियो पॉज करके या पीछे करके देख सकते हैं कितने सेकंड्स में आई है ये। तो पुराने वाला अभी Airtel Xstream की ये एक और स्क्रीन आती है लोडिंग की, उसी में है अभी तक। इसमें एक मिनट चौदह सेकंड के करीब हो चुके हैं, अभी तक भी ये लोडिंग ही ले रहा है। नए वाला बॉक्स काफ़ी फास्ट है इससे। एक मिनट सैंतालीस सेकंड्स हो गए हैं और अब इसकी होम स्क्रीन आई है। होम स्क्रीन आने के बाद भी इसमें होम स्क्रीन लोडिंग लेने पे पूरा इसमें शो होने में काफ़ी टाइम लेता है। और इसमें एक और प्रॉब्लम है, इसमें जैसे हम चैनल लगाते हैं होम स्क्रीन आने के बाद, जैसे मान लो मैंने ये न्यू चैनल लगाया तो थोड़ी देर ये चैनल चलेगा और ये फिर से वापस उसी स्क्रीन पे आ जाता है, होम स्क्रीन पे आ जाता है। तो ये प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होगी नेक्स्ट वीडियो में हम का भी देखेंगे। तो देखिए थोड़ी देर में अपने आप ही ये बैक मार जाएगा, होम स्क्रीन पे चला जाएगा अपने आप। ये थोड़ी देर चलता है, जो मेरे यहाँ पे बॉक्स लगा है उसमें ये प्रॉब्लम है। ये देखिए ये होम स्क्रीन पे चला गया अपने आप। तो इस प्रॉब्लम का भी देखेंगे ये कैसे सॉल्व होती है। तो चलिए अब फाइनल रिजल्ट देख लेते हैं इस रेस का क्या रहा। जो हमारा नया एंड्रॉयड बॉक्स है जो एंड्रॉयड 10 पे है, इसने 40 सेकंड लिए होम स्क्रीन तक जाने में, और जो हमारा ओल्ड एक्सट्रीम बॉक्स आ रहा था जो कि एंड्रॉयड 9 वर्जन पे है, इसने 1 मिनट और 50 सेकंड लिए। अब आप देख सकते हैं कि आपको ये नए वाला बॉक्स अब लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। 1 मिनट 10 सेकंड का इनकी लोडिंग लेने में ही फ़र्क है और चलाने में भी हमें इसमें काफ़ी स्मूथ मिलता है नए वाला बॉक्स। तो आप इसको चेंज कर सकते हैं अगर आप चेंज करना चाहते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही था, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे। प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ठीक है दोस्तों, बाय बाय।